हेलो दोस्तों, यह Love Story है एक तरफा मोहब्बत की, जो एक लड़का अपने सीनियर क्लास की लड़की से करता है। शब्दों के माध्यम से इस Love Story को बेहद खूबसूरत तरीके से बयान किया गया है। आशा करता हूँ आपको यह एक तरफा Love Story पसंद आएगी। वो इलेवेंथ में थी, मैं टेंथ में था। वह चाहती तो मैच परफेक्ट भी था, पर हमेशा चिड़ी चिड़ी सी रहती थी मुझसे। मैं इतना प्यार से पेश आता था और वह इग्नोर करती रहती थी मुझे। माना कि उसके जैसा बम नहीं था, पर एक बात है कि मैं भी कुछ कम नहीं था। समझाता था उसे कि इतना भाव खाना अच्छा नहीं होता। प्रॉब्लम क्या है, मैं जूनियर हूँ। अरे एक साल के डिफरेंस से कोई लड़का बच्चा नहीं होता। सबके साथ तो ठीक थी, पर मेरे साथ ऐसा बिहेवियर क्यों था यार? उसमें सीनियर होने का Attitude था। टीचर डे के सेलिब्रेशन के दिन वो पहली दफा देखी थी। सब एंजॉय कर रहे थे डीजे को और वह अपनी धुन में ही मगन थी। नजर पड़ी जब उसकी तरफ तो समझ आया कि लव एट फर्स्ट साइट क्या होता है। मेरे चेहरे पर स्माइल आ गई और एहसास हुआ कि ऐसा भी कुछ होता है। मुझे नाम भी नहीं पता था उसका। मेहरबानी दोस्त की की नाम मालूम पड़ा। मैं बस इंट्रो करना चाहता था उससे, पर उसने कभी मौका ही नहीं दिया। अपनी क्लास की टॉपर थी वो, हमेशा पढ़ती रहती थी क्लास में भी। मेरी प्यारी प्यारी बातें भी उसे लगती थी बकवास बड़ी। हंसती रहती थी वैसे वो, पर मुझे देखकर ही इतना गुस्सा क्यों था यार? उसमें सीनियर होने का Attitude था। किसी तरह रोज रोज उसकी क्लास में घुस जाया करता था। उसकी क्लास टीचर मेरी सब्जेक्ट टीचर थी, तो निहारने का सुबह सुबह एक बहाना मिल जाया करता था। पर मुझे तो उससे बात करनी थी, सिर्फ देखने से काम कहाँ बनने वाला था। तो छुट्टी के टाइम बस की लाइन में उसके आज मैं यह मौका आजमाने वाला था। डर तो लग ही रहा था इतनी भीड़ में बेइज्जती होने का, पर उसे ही बोल दिया मैंने। फिर क्या, उसके बाद तो मुझे पता था क्या होना था। नाक पर गुस्सा तो रहता ही था उसके, जो बाहर आ गया मुझे देखते ही। पर उसने इस कदर पलट कर देखा ना, इतने करीब से उसका चेहरा देखा नहीं था पहले कभी। मैं खो गया, मैं खो गया। मुझे हो गया विश्वास कि मेरी पसंद कितनी ज्यादा अच्छी है। फिर बाद में रियलाइज हुआ कि वो ऊंची आवाज में कुछ कह रही है, डांट रही थी शायद। पर उसकी आवाज भी मैंने पहली दफा सुनी थी और बस एक ख्याल आया, यार इसकी आवाज कितनी ज्यादा अच्छी है।
उसका नेचर ही गुस्सैल है या उसका बिहेवियर मेरे साथ रूड था। यार, लगता है उसमें सीनियर होने का Attitude था। काफी कोशिश करी मैंने कि उससे ढंग से बात हो सके, पर बार बार इग्नोर किया उसने, तो मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट भी अब रोल में आ गई। बाद में पता चला मुझे कि मेरी सीनियर को भी उसका सीनियर पसंद था। अब फिर इन सब के बीच में मेरा चांस तो बनता ही नहीं था। फिर एक ख्याल आया कि लड़कियां को ज्यादा उनके सीनियर ही पसंद आते हैं। मैं भी तो कितनों का सीनियर हूँ, तो फिर जूनियर पर ही ट्राई मारते हैं। Story कैसी लगी? Story अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकॉन को ऑन कर ले। कोई वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। Like, comment, share video, subscribe channel. True lovers forever.